26 जुलाई अने 2008 एक एहो गोजारों दिवस के जैने आजे पन अम्दावाद सहर याद करे तो आख मा आशु जुवामणी रहा छे सित्यर मिनिट नी अंदर 21 चक्याई अलगलग स्रेंड बत बॉम ब्लास्ट मां पतास्ती वतु लोकवे पुताना जीवु घुमावया हाता अन्थी एक बॉम ब्लास्ट अम्दावाद सहर नी सिविल होस्पिटल ना ट्रॉमा सेंटर पासे पन थोयवातो जया अम्दावाद सहर ना बॉम ब्लास्ट मां इजाकरस्ट अने मृत्यु पामिनार दर्भियोंने सिविल होस्पिटल ट्रॉमा सेंटर पासे लावा मावी रहाता अने ते दर्म्यान अचानपच बॉम ब्लास्ट थता दोरता मची गेले थी ते गटनाने पन आचे अम्दावाद सिविल होस्पिटल ना सिन्यार डॉक्तरों अने पहरा मेडिकल अने मेडिकल स्टाक याद करे तैर देमना आखोमा आसु छोकस जोवा मली रहाचे ते गटनाने लईने आजे तेर वरस पूना थे आजे गारे अंदावाद सिविल होस्पिटल ना सिनियर डॉक्तरों अने तबीबो दुहरा ते ट्रॉमा सेंटर लेके जूनु ट्रॉमा सेंटर च्यांगड बंपलास चलोतो ते गटनाने याद करी अने क्यांगड मुलुत्रि मात्वानु छेके अनेक लोकों ये पुताना जी आप अतनामा गुमागे आता त्यारे सिविल होस्पिटल मां मुरुत्रिव पामनार अने इजाकरस ततनार तमाम लोकों ने सट्धान चली पाठे मामा आभी हादी आज जो 26 जुलाई है जो बोल सकते हैं कि तेरवी तिती है यहां पर इस जगा पर जहां हम अभी खड़े हैं ये ओल्ड ट्रॉमा सेंटर है उस टाइम पर ये ट्रॉमा सेंटर था जहां पर इमर्जंसी सारवर की जाती थी वो 26 जुलाई 2008 में यहां बॉम बलास्ट हुए थे वो एक सिरियल बॉम बलास्ट जो हमदाबाद में हुए थे उसका एक हिस्सा थे 17 मिनिट के अंदर हमदाबाद में 21 जगा पर डिफरेंट जगा पर बॉम बलास्ट हुए वो सब लोगों ने सोचा कि ये सारे दर्दी को सिविली ले जाएंगे तो यहां हमारे जो लोकल असारवा एरिया के जो सिवा भवी लोग है वो सब दोड के यहां सिवा करने के लिए आये थे और उसी टाइम पे 35 से 40 मिनिट बाद सिविल ट्रॉमा सेंटर में पहला ब्लास्ट हुआ फिर दूसरा हुआ वो दो ब्लास्ट में यहां के 39 लोग 49 लोग की देथ हो गई जिसमें एक हमारा डॉक्टर कपल भी था कुछ हमारे हॉस्पिटल के कर्मचारी थे और ऐसे लोग थे जो यहां लोगों की सिवा करने आये थे उन्होंने भी अपनी जान गवाई थी उस दिन को हम कभी नहीं बूल सकते हैं बगवान को आज के दिन हम प्रातना करेंगे कि वो सारे जो मृतात्मा है उनको स्वर्ग मिले उनको सब के आत्मा को शांती मिले साथ-साथ उतनी भी रिक्वेस्ट करते हैं कि ऐसे लोग ऐसी जो नेगेटिव मानसिक के साथ जो लोग है जो एक इंसान होकर दूसरे इंसान के जी लेने की कोशिश कर रहे हैं जैसे ये ब्लास्ट है वो सारे लोगों को सद्गुद्धी दे उन सब को ये सब नो करने के लिए प्रेदित करें और हम सब मिलके अगर एक भारत बनाएंगे हम सब मिलके नात जात से बाहर निकलके एक विकास्ती तरफ अगर मिलके जूड के आगे बढ़ेंगे तो हमारे देश का उद्धार भी होगा और ऐसी घटना है नहीं होगी तो आज फिर से हम उन लोगों को जिन्हों ने अपने जान गवाएं उन सब को स्रज्धांजली देते हैं और भगवान करें उनके आत्मा को शान्ती मिले और वो साथ स्वर्ख सिधाएंगे